और इस बीच हम देख रहे हैं कि बैटरी शेयरों में भी काफ़ी शानदार तेज़ी है आज। Exide Industries, अमर राजा, ये दोनों ही स्टॉक्स आठ आठ परसेंट की मजबूती के साथ कारोबार कर रहे हैं। विवेक जी, बैटरी शेयरों में जो तेज़ी है उसके फंडामेंटल कारण भी है, वो हम आगे चर्चा करेंगे, लेकिन इन स्तरों पर काफ़ी अब काफ़ी ज़्यादा चल भी चुके हैं आज के दिन। इन स्तरों पर भी क्या अच्छे मौके दिख रहे हैं आपको एंट्री लेने के लिए? रवि, आप सुन पा रहे हैं?
जी बिल्कुल, मैं सुन पा रहा हूँ।
जी रवि जी, आ, आ, Battery Stocks से जुड़ा सवाल था, Exide Industries, अमर राजा बैटरीज, क्या व्यू बन रहा है आपका इस स्पेस को लेकर?
देखिए, फिलहाल एक्साइड ने तो यहाँ पे अपने जिस तरीके से अपवर्ड मोमेंटम दिखाया उसमें एक नए टारगेट यहाँ पर सेट किए हैं और जो अभी मोमेंटम है उसमें ऐसा लगता है कि अब नेक्स्ट टारगेट जो है वो 480 485 के आसपास ही आकर यहाँ पर रुकते हुए नजर आएंगे। तो फिलहाल पूरे अगर पैक को कंपैरिजन किया जाए तो चाहे अमर राजा बैटरी हो या फिर लेड के जितने भी शेयर्स हैं उनमें एक अच्छा खासा मोमेंटम बना हुआ है। तो मुझे ऐसा लगता है कि Exide Industries में प्रॉफिट बुक करने की जल्दी ना करें, यहाँ पर अभी मोमेंटम अच्छा रहेगा, 480 तक के लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं। और इससे रिलेटेड और भी जो कंपोनेंट स्टॉक्स हैं उनमें भी आपने तेजी एक देखी होगी, जैसे आपने हिंद कॉपर में यहाँ तेजी आपने देखी है, एल्युमिनियम में भी तेजी आपको देखने को मिली, तो सब कहीं ना कहीं से एक दूसरे से रिलेटेड है। तो मुझे ऐसा लगता है कि 430 के स्टॉप लॉस से थोड़ा लंबा ट्रेंड यहाँ पर बनाइए और एक लॉन्ग टर्म कॉल लेकर होल्ड करके रखिए।
बिल्कुल, तो ये है सलाह बैटरी कंपनियों पर और लॉन्ग टर्म के लिहाज से आप इन कंपनियों पर नजर रखिए। आज एक और स्टॉक चल रहा है, धानी सर्विसेज। वैसे तो ये काफ़ी ज़्यादा पिटा हुआ स्टॉक है, लेकिन आज के सेशन में हम देख रहे हैं कि 11% ये स्टॉक ऊपर है और पिछले एक महीने से एक अपवर्ड ट्रेंड में है। 28% की तेज़ी ये स्टॉक दिखा चुका है। पॉइंट वाइज देखेंगे तो इतनी ज़्यादा बढ़त नहीं है, लेकिन परसेंटेज टर्म्स में देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा चल चुका है ये स्टॉक। विभोर जी, धानी सर्विसेज कैसा लग रहा है आपको, और जिन्होंने पहले होल्ड किया होगा, बहुत पुरानी होल्डिंग है जिनकी, क्या इस रैली में निकलने की ज़रूरत है और अगले टारगेट्स आप क्या देख रहे हैं चार्ट्स पर?
अगर ओवरऑल फंडामेंटल्स की बात करी जाए तो definitely fundamentals are not that good, क्योंकि अगर आप लास्ट दो साल का स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये वही सेम रेंज में ही एक घूम रहा है। अब अगर किसी ने होल्ड किया है तो डेफिनेटली होल्ड करना ही बेटर है। इतनी अब जब आपने पेशेंस रखा है तो अब जब रैली आनी स्टार्ट हुई है तो I don't think so निकलने का फायदा है।
फ्रेश पोजीशन के लिए अगर बात करें तो आप देखेंगे 48 का एक ऐसा लेवल है, 48 49 का, जहां से स्टॉक दो बार तीन बार वापस आ चुका है। तो 49 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो डेफिनेटली एक फ्रेश पोजीशन बनाई जा सकती है और मेरे हिसाब से फिर वहां से 60 और 70 के लेवल्स देखे जा सकते हैं। पर क्योंकि थोड़ा एक छोटा स्टॉक है, फंडामेंटल्स थोड़े से अपसाइड डाउन है, तो टाइम लग सकता है, ये इमीडिएटली एक्सपेक्ट ना करें कि एकदम से रैली दे।
सामने लेकर आइए स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी SAIL, इसके साथ ही इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड के भी स्टॉक को सामने लाइए और साथ ही जोड़ लेते हैं उसमें NCC को। आ, तीनों स्टॉक में इस वक्त दबाव बनता हुआ स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया आज हम देख रहे हैं कि एक परसेंट से ज़्यादा की कमजोरी, इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड में आज लगभग पौने परसेंट की कमजोरी नजर आ रही है, वहीं NCC लिमिटेड में लगभग पौने दो, पौने दो परसेंट की हमें यहाँ पर नजर आ रही है। Aditya, NCC, engineers India limited और इसके साथ ही SAIL, इन तीनों स्टॉक्स पर जरा अपनी राय दीजिए।
देखिए, आपने काफी बेहतरीन स्टॉक्स ढूंढे हैं क्योंकि डिस्पाइट इतना स्ट्रॉन्ग करेक्शन है, SAIL में आ, कोई इतनी खास नरमी नहीं है। कल भी ऑल्दो मैं ET Now Swadesh पे जब स्टॉक one forty five, one forty six के लेवल पे ट्रेड कर रहा था तो मैंने कहा था 150 जैसा लेवल अचीव हो सकता है, वो आज हो गया। बट uh, मुझे लगता है कि ये स्टॉक एक रिलेटिव आउट परफॉर्मर है, सेक्टर का आउटलुक पॉजिटिव है, तो इसमें बने रह सकते हैं। बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी बनी रहेगी इसमें SAIL में। और दूसरा आपने स्टॉक बताया इंजीनियर्स इंडिया और तीसरा NCC. तो तीसरा स्टॉक जो NCC है, मुझे लगता है ये भी एक अच्छा कैंडिडेट है, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में अच्छा बज़ बना हुआ है, तो मैं बाय ऑन डिप्स की इसमें भी एक व्यू बनाऊंगा। फॉर डिसाइसिव ब्रेकआउट हम वेट करेंगे ब्रेकआउट के लिए, बट ये दो स्टॉक में हमको रडार में रखना चाहिए क्योंकि ये अच्छे रिलेटिव आउट परफॉर्मर है।
स्टॉक्स पर पॉजिटिव नजरिया आता हुआ आदित्य की तरफ से। क्विक व्यू दीजिए। चंबल फर्टिलाइजर आज हम देख रहे हैं कि सवा दो परसेंट से ज्यादा की तेजी यहां पर नजर आ रही है, बताएं कैसा लग रहा है यहां से आपको?
आप चंबल फर्टिलाइजर को अगर ओवरऑल स्ट्रक्चर देखेंगे तो एक छोटा सा रेजिस्टेंस तो डेफिनेटली 380 पर है, बट ओवरऑल चार्ट में कल ये गैप डाउन हुआ, बट आप देखेंगे गैप डाउन के बाद यहाँ ना सेलिंग प्रेशर नहीं बना। गैप डाउन हो, प्रेशर बने तो लोगों को लगता है कि हाँ बिकवाली का दबाव है यहाँ पर, बट वहां पर कुछ ऐसा आया नहीं और वापस से आज मोमेंटम है, तो डेफिनेटली कल के एक लो को स्टॉप लॉस रख के, यानी कि 360 का एक स्टॉप लॉस रख के स्टॉक में 404, 405 के लेवल्स के लिए लॉन्ग किया जा सकता है।
ठीक है, तो ये नजरिया चंबल फर्टिलाइजर पे। विभोर, अब फटाफट से जरा अपनी ट्रेडिंग कॉल भी दे दीजिए।
आ, मैं दो ट्रेडिंग पिक लेना चाहूंगा और एक हम जाएंगे शॉर्ट साइड पे, एक जाएंगे लॉन्ग साइड पे। जैसे अभी हम लोग पैनल में फार्मा के ऊपर डिस्कस कर रहे थे तो डेफिनेटली फार्मा का ही पहला कॉल है, that is Aurobindo pharma. अगर आप मॉर्निंग से देखेंगे तो यहाँ से मॉर्निंग से एक अच्छी खासी बाइंग आ रही है, कंटिन्यूअस बाइंग आ रही है, मोमेंटम फास्ट है, तो औरोबिंदो फार्मा लॉन्ग रहने की एक सलाह रहेगी। स्टॉक इस टाइम ट्रेड कर रहा है ग्यारह सौ पांच रुपए पे, मैं टारगेट जो रखूंगा ग्यारह सौ पचास और ग्यारह सौ पिचहत्तर के आसपास के मेरे टारगेट रहेंगे। स्टॉप लॉस में रखूंगा यहाँ पे एक हजार सतहत्तर का, वन जीरो सेवन सेवन का। और दूसरी तरफ जो हम शॉर्ट साइड जा सकते हैं, क्योंकि ये स्टॉक अभी मार्केट में थोड़ा सा मोमेंटम वीक है, वॉलेटिलिटी बनी हुई है न्यूज और ग्लोबल सिचुएशंस की वजह से, तो मैं Hero Moto कॉर्प को शॉर्ट करने की एक सलाह दूंगा। अगर आप इसका चार्ट का स्ट्रक्चर हमारे स्क्रीन पे ला पाए तो आप देखेंगे कि इसने जो प्रीवियस सपोर्ट था चार हजार तीन सौ पचास का, वो एक ब्रेक किया है और कंटिन्यूअस लास्ट पांच दिन से सेलिंग आ रही है। एक वॉल्यूम भी काफी अच्छे लग रहे हैं, प्रोबेबली नेक्स्ट मंथ का जो ऑटो नंबर्स आए हो सकता है वीक आए। तो स्टॉक इस टाइम ट्रेड कर रहा है यहाँ पर कुछ फोर थ्री टू फाइव पे, मेरा टारगेट रहेगा four one seven zero, four zero eight zero. Stop loss में जो रखूंगा वो रहेगा फोर फोर जीरो फाइव का। यहाँ पर भी हमारे पास रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल है। ये मेरे दो आज के पिक्स रहेंगे, एक एसटीबीटी, एक लॉन्ग साइड में।
ठीक है, तो
हाउसिंग फाइनेंस स्टॉक में भी आज तेजी है, करीब दो परसेंट तीन परसेंट की मजबूती lic housing finance में देखने को मिल रही है और स्टॉक अपने 52 वीक हाई के पास कारोबार भी कर रहा है। विभोर जी, क्या करना चाहिए lic housing finance में?
आ, जैसा आपने कहा डेफिनेटली fifty two week life time के हाई पे है, पास में है, but fifty two week high break नहीं करा है। अगर आप चार्ट का स्ट्रक्चर देखेंगे, सात फरवरी को सिक्स सेवेंटी का हाई लगा पर नीचे आ गया, फिर दोबारा से यहाँ पर सत्ताईस फरवरी को सेम सिक्स सिक्सटी सिक्स का हाई लगा, नीचे आ गया, फिर तीसरी बार आया, अब डेफिनेटली चौथी बार ट्राई कर रहा है, बट अब की बार जो वॉल्यूम्स बन रहे हैं या स्ट्रक्चर है, ये अब की बार डेफिनेटली एक अच्छा खासा हाई ब्रेक कर सकता है। तो छह सौ पच्चीस, छह सौ तीस रुपए का एक स्टॉप लॉस रख के, यानी दो या तीन परसेंट का एक स्टॉप लॉस रख के डेफिनेटली सात सौ दस, सात सौ पांच रुपए के लिए एक बारी को लॉन्ग किया जा सकता है।
ठीक, तो स्टॉप लॉस लगा के इसमें 700 के ऊपर के लेवल्स आ सकते हैं, तो ट्रेड ले सकते हैं आप lic housing finance में, क्योंकि इस बार जो तेजी आ रही है वो आगे और भी कंटिन्यू हो सकती है। अब आगे बढ़ते।